कॉंग्रिस नेता सल्मान खुर्शीत की राहूल गांधी की तुलना भगवान राम से करने वाले बयान पर हिंदु धर्म गुरुओं ने कड़ा एतरास जताया है आयोध्या में राम मंदिर के मुख्य पुजारी आचारे सतेंद्र दास ने इसे भगवान राम और सनातन धर्म का अपमान करार दिया वहीं आयोध्या की तपस्सी शामनी के महंत परमहंस ने सल्मान खुर्शीत से ये बयान वापस लेने को कहा है कि व्यक्ति भगवान राम नहीं हो सकता और नहीं भरत हो सकती है कभी भी राहूल गादी को ये तुलना राम से करते हैं वो नहीं हो सकते और उनकी पार्टी भरत नहीं हो सकती उनको सल्मान कुरसीद को काना चाहिए की तुलना लाजुगान दी से कर रहे हैं अग पार्टी के तुलना भारजे के कह रहे हैं यह कभी भी किसी रूप схirm हो सकता यह यह इस प्रकार से राम भक्तों के जो राम भरत के जो भक्त हैं उपासक है उनका अपमान है सुनातन धर्म का आपमान है राहूल गांधी को भगवाराम से तुलना करना यह बिल्कुल गलत है इस पर अध्या से तपस्वीच कि प्रहुषी राम लला के दिब्भब राम मंदिन निर्माड के लिए जब राम भक्त प्रयास कर रहे बरसो तक ये रोड़ा बने रहे बरसो तक प्रहुशी राम की अस्तित को नकारने वाली कांग्रेश पार्टी, भगवान स्री राम को कालपनी कहने वाली कांग्रेश पार्टी, आज ये जो है तो राम दी की खणावू लेके चल रहे हैं, आज ये राम भरत की चर्चा कर रहे हैं, ये राम लीला का भी ने शुरू कर द दरसली बवाल इसी नहीं मचाला है क्योंकि कॉंग्रेस नेता सल्मान खुशीद ने कल राहूल गांधी की तुलना श्रीराम से कर दी थी और खुद को भरत बताया था सल्मान खुशीद ने कहा कि भारत जोडो यात्रक के दौरान भले ही अभी तक राहूल गांधी उत्तरपरदेश ना आपाए हो लेकिन वो भरत के तरहा खड़ाव लेकर यूपी आए हैं इंद्या टीवी हर वक्त हर जगह डाउन लोट करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर